उत्तर प्रदेश में डेंगू के मामले बढ़ते ही जा रहे हैं क्या है कारण कितने हैं मामले बढ़ चुके हैं हम आपको बताते हैं सबसे पहले उत्तर प्रदेश के अंदर अभी तक लगबग टोटल 18,000 से उपर मामले दर्ज हो चुके हैं डेंगू के अंदर जिसके अंदर deaths जो हैं लगभग 8-9 के आसपास है अगर हम शेरों की बात करें तो 10 डिस्ट्रिक्ट जो हैं सबसे जादा affected हैं इन में से आते हैं लखनाउ, अलीगर्ड और कई सारी डिस्ट्रिक्ट आती हैं जिसमें से लखनाउ सबसे जादा affected है लखनाउ ने लखनाउ के अंदर एक दिन के अंदर लगभग 80-85 डेंगू cases का देखा इनका पर डेंगू की डेंगू की आवरेज जो है 30-35 का है लखनाउ का इससे पहले डेंगू की cases का rise सेप्टेम्बर से बढ़ते आ रहा है और September से पहले जो एक average था लखनौ शहर की अगर हम बात करें तो दिन का एक से दो cases का average था अभी तक लखनौ में डेंगू को लेके लगबग दो death हो चुकी है पर कारण क्या है क्यों इतने cases register हो रहे हैं दर्ज हो रहे हैं तो medical department का कहना यह है कि around September के बीच के आसपास उन्होंने डेंगू के लिए एक पोर्टल बनाया जिसके अंदर उन्होंने सारे डिस्टिक के सारे अस्पतालों को बोला कि वह every day अपनी डेंगू की टेस्ट की जो रिपोर्ट है वह संबिट करें तो cases जादा दर्ज हो रहे हैं है ना जो की पहले दर्ज नहीं होते थे तो अब cases जादा दर्ज हो रहे हैं अगर हम जहां death की बात करें तो अभी तक जो total death हूई है वो लगबख total no death हूई है अब सरकार जो है medical department जो है health department जो है वो इसको लेके अभ्यान भी साथ के साथ चला रही है उन्होंने काफी सारे अभ्यान चला हैं वो जागा के घर घर जो है awareness spread कर रहे हैं सफाई रखने के लिए बोल रहे हैं In fact, जहां जाडियां हैं, उनको साफ करवा रहे हैं, घर-घर में को उसके दर्क्वास्त कर रहे हैं, कि आप जो हैं, इसके अंदर अपने घर के अंदर सफाई रखें, गंदा पानी हटवाए हैं अपने घर से अंदर, तो साती के साथ प्रयास भी पूरा जारी है, मगर बात य और ये धीरे-धीरे कम भी हो जाएगा, कैमरा परसिन विनीत के साथ तनिश पंजाबी लखनव से